स्कूल में हिस्ट्री सबका फेवरेट सब्जेक्ट ना सही, लेकिन थिएटर में जब हिस्ट्री वाली मूवीज आती हैं तो अक्सर बॉक्स ऑफिस कलेक्शन फाड़ देती हैं। पी एस वन इस फिल्म को नॉर्थ इंडिया में कुछ खास रिस्पॉन्स नहीं मिला था लास्ट टाइम, मेकर्स थोड़ा सा चूक गए थे इस फिल्म का हवा बनाने में। लेकिन क्या आप जानते हो उस फिल्म ने कलेक्शन कितना किया? शायद आप तैयार नहीं हो इसको सुनने के लिए, पूरे पाँच सौ करोड़ वर्ल्ड वाइड। और अब ponniyin selvan पार्ट टू आया है, साथ में फिर से रिकॉर्ड्स की बारिश लेकर आया है, पैसा ही पैसा होगा बाबू भैया। लेकिन क्या वाकई फिल्म में दम है? मास्टरपीस बोलूं या फिर सुपर डुपर फ्लॉप सिनेमा, जवाब अभी मिल जाएगा आपको तुरंत। दो इंपॉर्टेंट चीजें जो आपको पहले से बताना जरूरी है। फर्स्ट तो ये कि ये फिल्म हर किसी के लिए बिल्कुल नहीं है। प्रॉपर वॉर टाइप की मास movie एक्सपेक्ट कर रहे हो तो थिएटर बिल्कुल मत जाना, ये एक पॉलिटिकल ड्रामा है। दूसरा ये कि पार्ट टू को समझने के लिए पार्ट वन जरूर से देख लेना भैया। हो सकता है वो वाली फिल्म आपको ज्यादा समझ में ना आए, थोड़ा मुश्किल लगे, लेकिन इस पार्ट टू को वो फिल्म आसान कर देगी, इजी। कहानी पॉलिटिक्स की है, राजनीति की। चोल साम्राज्य पे खतरा आया है, बहुत सारे दुश्मन का संदेशा लाया है। अब लोगों को चाहिए सेफ्टी और ऐसे में ड्यूटी आती है राजा की अपनी प्रजा की रक्षा करना forever day and night. लेकिन यहाँ राजा खुद पास्ट से भाग रहे हैं, एक लव स्टोरी जो धीरे धीरे ट्रेजेडी में बदल गई और अब एंडिंग का वक्त आ चुका है। बट इस पूरी कहानी में ट्विस्ट क्या है आप जानते हो? दुश्मन ना करे दोस्त ने वो काम किया है, ये गाना तो सुना होगा पक्का। तो बस इस फिल्म में हर कैरेक्टर के चेहरे पे एक मास्क है, एक मुखौटा, जिसके अंदर का असली सच वो दुनिया से छुपा के रखता है। सस्पेंस, थ्रिल, ट्विस्ट पर ट्विस्ट, तीनों चीजें अनएक्सपेक्टेड मिल जाएंगी आपको, मांगने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ponniyin selvan एक कंप्लीट स्टोरी बेस्ड फिल्म है भैया, कहानी इसकी असली हीरो है, बाकी स्टार कास्ट को आप साइड में रख दो। मैंने देखा था लास्ट टाइम कुछ लोग पार्ट वन को राजामौली सर की फिल्म baahubali के साथ कंपेयर करके बहुत ज्यादा डिसअपॉइंटेड फील कर रहे थे। तो भैया baahubali एक मास फिल्म थी जिसमें कहानी का उतना रोल नहीं था जितना कहानी को कैसे दिखाना है उस बात पे फोकस डाला गया था। यकीन मानो मेरा, ये जो पीएस फ्रेंचाइज में कहानी बेस्ड मूवीज बनाई गई हैं, अगर स्टोरी पकड़ के चलोगे ना तो baahubali जैसी दस मूवीज बन जाएंगी इसमें। राजामौली सर अपनी फील्ड में चैंपियन है, लार्जर देन लाइफ टाइप का सिनेमा उनको बनाना आता है बहुत बढ़िया से, कोई कॉम्पिटिशन नहीं है वहाँ। लेकिन ponniyin selvan जैसा कंप्लीट डिटेल स्टोरी टेलिंग ये अपने में एक अलग कैटेगरी है सर, जो इसके साथ कनेक्ट कर गया उसको जैकपॉट लगेगा। फिल्म की सबसे बढ़िया बात मुझे लगी कि नेचुरल रियल लोकेशंस का ज्यादा इस्तेमाल किया गया है in comparison to VFX and special effects. मतलब जितने भी एक्टर्स हैं फिल्म के अंदर, फिर चाहे वो लीड हो या फिर सपोर्टिंग या फिर बिल्कुल छोटा सा रोल है उनका बैकग्राउंड में, हर किसी को कुछ इस तरीके से यूज किया गया है कि फिल्म देखते वक्त ऐसा लगेगा कि सच में टाइम पीछे चला गया है, टाइम ट्रेवल। हम हिस्ट्री आंखों से देख रहे हैं, ऐसा फील होता है पूरे ढाई घंटे एक भी सीन में छोटी सी गलती भी ढूंढने से नहीं मिलेगी। पी एस वन में काफी लोगों को शिकायत थी कि फिल्म की स्टोरी बहुत ज्यादा फास्ट थी, इतने सारे कैरेक्टर्स डाले गए थे अंदर कि लास्ट तक कुछ समझ ही नहीं आया। खुशखबरी, इस बार कहानी सिंपल है लेकिन असरदार है, पावरफुल। स्टार्टिंग सीन से एंड तक आप हर एक कैरेक्टर को समझ जाओगे, उसके साथ कनेक्ट करोगे। देखो mani ratnam सर का डायरेक्शन इंटेलिजेंट टाइप का है, वो एक कहानी के पीछे चार पांच और कहानियां साथ में चला रहे हैं, आपका दिमाग तेज होना चाहिए। एक ऐसा टॉपिक जिसको शायद हम बुक में पढ़ने लग जाए तो एक साथ कभी खत्म नहीं कर पाएंगे, उसको सिर्फ एक फिल्म के अंदर एंडिंग तक पहुंचा देना तारीफ तो होगी। फिर जो फिफ्टी परसेंट फिल्म का काम था वो एक्टर्स ने पूरा कर दिया, हर कोई अपने कैरेक्टर के अंदर हंड्रेड परसेंट घुस गया है, रियल लाइफ भूल जाओ इनकी। स्पेशली ऐश्वर्या राय ने इस बार डोमिनेट किया है पूरी फिल्म के अंदर, ब्यूटी विद ब्रेन्स वाली कहावत सच कर दी है इन्होंने।
दूसरा, कार्तिक का परफॉर्मेंस बहुत सॉलिड लगा मुझे, एकदम नेचुरल एफर्टलेस एक्टिंग। इससे पहले मैंने कैथी में देखा था इनको, बिल्कुल ऑपोजिट कैरेक्टर था उनका, टैलेंट रेंज काफी है बंदे में। तो यार मेरी तरफ से ponniyin selvan 2 को मिलेंगे पांच में से चार स्टार्स। पहला तो स्टोरी जबरदस्त है, इंपैक्टफुल एंड डिटेल्ड सिनेमा, हाँ हर किसी के लिए बिल्कुल नहीं है। दूसरा, फिल्म की सिनेमाटोग्राफी सच में आपको टाइम ट्रेवल कराएगी, चोल एम्पायर को लाइव देखोगे। तीसरा, mani ratnam सर की story telling, politics, love, revenge, गुस्सा, खून, मौत, सब कुछ दिखा दिया एक ही फिल्म में। चौथा, कास्टिंग परफेक्ट है सर, ऐश्वर्या राय वर्सेस त्रिशा का एंगल trailer से क्रिएट करना जीनियस आइडिया था मेकर्स का। नेगेटिव्स में यार आधा तो कटेगा एक्शन सीन्स जिनको फटाफट निपटा दिया बिना किसी इंपैक्ट के, वहां पे हल्का सा मास वाला फील तो बनता था। बचा हुआ आधा कटेगा इमोशंस जो पब्लिक थोड़ा सा कम फील करेगी इस कहानी में। जिसने बुक्स पढ़ी है बचपन से वो तो फैसिनेट होंगे, लेकिन सिर्फ movie देखने वाले उतना कनेक्ट नहीं कर पाएंगे। अब चॉइस आपकी है सर, बस राजामौली टाइप का सिनेमा एक्सपेक्ट मत करना। यहाँ पे दिमाग का खेल है पॉलिटिक्स वाला, उसमें मजा आता है तो भाग के जाओ थिएटर। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.